अगर आपसे पूछा जाए कि आपने आज तक सबसे महंगी चीज़ क्या खाई है तो आप सोच में पड़ जाएंगे। हो सकता है आप केसर का नाम लें, पर केसर तो जनाब ग्राम के हिसाब से मिलती है, वो भी सीधे तौर पर नहीं खाई जाती, किसी मिठाई या दूध में ली जाती है। लेकिन अगर हम आपको कहें कि दुनिया में एक जगह ऐसी आइसक्रीम बनती है जो एक तोले सोने से भी ज़्यादा महंगी है, यानी आप अपनी एक तोले की चैन से भी उस आइसक्रीम की एक चम्मच का स्वाद नहीं चख सकेंगे। वैसे खाने की चीज़ों में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो काफ़ी महंगी आती हैं, लेकिन इस आइसक्रीम की बात तो कुछ अलग ही है। दरअसल दुबई में स्कूपी कैफ़े नाम से एक शॉप है। स्कूपी कैफ़े में ब्लैक डायमंड नाम से एक आइसक्रीम बनाई जाती है। इस आइसक्रीम के एक स्कूप की कीमत आठ सौ चालीस डॉलर है, यानी लगभग साठ हज़ार रुपये। बता दें फिलहाल बाईस कैरेट के एक तोले सोने की कीमत पचास हज़ार रुपये है। वैसे आप सोच रहे होंगे कि ऐसा इस आइसक्रीम में क्या है जो ये इतनी महंगी है। दरअसल इस आइसक्रीम के इतना महंगा होने के पीछे का कारण है, पहला, इस आइसक्रीम को आप अपनी आंखों के सामने बनता हुआ देख सकते हैं, और दूसरा, इसमें डलने वाले इंग्रेडिएंट्स। जानकारी के अनुसार इसे फ्रेश वनीला बीन्स से बनाया जाता है। इसमें आला दर्जे का केसर और ब्लैक ट्रफल भी मिलाया जाता है। इतना ही नहीं, इस आइसक्रीम को सर्व करते वक्त इसकी गार्निशिंग तेईस कैरेट खाने के सोने से की जाती है। इसके अलावा इस आइसक्रीम को ब्लैक और गोल्ड कलर के स्पेशल वर्साची बाउल में सर्व किया जाता है। यानी इस आइसक्रीम को सर्व करने का अंदाज भी निराला है, क्योंकि जितनी महंगी ये आइसक्रीम है उतनी ही महंगा वर्साची का ये कप भी है। वैसे दुबई के इस स्कूपी कैफे में सिर्फ सोने से बनी आइसक्रीम ही नहीं सर्व की जाती, बल्कि यहाँ तेईस कैरेट के एडिबल गोल्ड से बनी लेटी कॉफी भी सर्व की जाती है। इस कॉफी को गोल्ड कॉफी के नाम से भी जाना जाता है। जब खाने पीने की बात हो ही रही है तो हम आपको सबसे महंगे आइसक्रीम के बाद अब दिखाते हैं दुनिया के सबसे महंगे फ्रेंच फ्राइज। अमेरिका के न्यूयॉर्क में दो शेफ ने मिलकर दुनिया के सबसे महंगे फ्रेंच फ्राइज को बनाया है। फ्रेंच फ्राइज की इस डिश को क्रीमे दी ला क्रीमी पोमी फ्रिटिस नाम दिया गया है। सबसे महंगी होने की वजह से इस फ्रेंच फ्राइज का नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में भी दर्ज किया गया है। आपको बता दें, इस फ्रेंच फ्राइज की कीमत दो सौ अमेरिकी डॉलर है, यानी करीबन चौदह हजार नौ सौ बाईस रुपए। इन फ्रेंच फ्राइज के इतना महंगा होने के पीछे का कारण है इसमें इस्तेमाल होने वाले इंग्रेडिएंट्स। इसमें भी आइसक्रीम की तरह गोल्ड का इस्तेमाल किया गया है। बता दें, इन फ्रेंच फ्राइज को जैसे ही बिक्री के लिए रखा गया तो एक कस्टमर ने तुरंत ही उसे दो सौ अमेरिकी डॉलर यानी करीबन चौदह हजार नौ सौ बानवे रुपये देकर खरीद लिया, जिसके बाद इस फ्रेंच फ्राइज का नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दुनिया के सबसे महंगे फ्रेंच फ्राइज के रूप में दर्ज हो गया। उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी।